ये सीबीसी ने सी विउ उपर पंपिंग मशीन लगा दी है ताकि पानी बारिश का जो जमा हो या तुफानी रहरों का उनको निकाला जा सके ये सी विउ के मेनाजर हैं पुलिस की मॉबाइल भी खड़ी है लोगों को यहां पर आने से रोखने के लिए ताकि लोग यहां पर पता नहीं था माँ नेट चलिए बुरा बारा दिन तर बारा तबा अलाड हो चुगा है आपको पता ही नहीं था और आप बचे भी लेगी आयो ला ना कर रहे को नुकसान हो जा इनको अप्टर ना करें तो फिर अब फोर्ड का मतलब क्या है सब्दफा 144 क्या लाती है और समय यह भी कानूनी काम यह दे इस पर पबंदी लगा जिसके वह तो पर तुफान आ रहा है तो 144 गवर्मंट ने लगाई ए जिसके पर पबंदी लगाई कि समंदर के अंदर कोई नहीं जाए कि किसी को जानी नुकसान ना वीडियो बनवाएं अपने कारोबार की तरफ़ी के लिए इस नमबर पर वाइस नोट भेजिए ताजा तरीन वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन और ओल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि आपको मिले हर अपडेट सबसे पहले बिस्मिल्लाहिरुर्मानुर्हीम अस्सलामु अलाइकूम मैं हूँ फहीम सिद्धिकी अमीद है आप सब खेरियत से होंगे तो वियर्स वो तूफान बहुत करीब आ चुका है साइकलोन और कराची और दीगर साहिली पट्टी के बहुत करीब मौजूद है अब चंद सो किलोमीटर के फासले पार है और उसकी शिद्धत आप महसूस कर सकते हैं यह तूफानी लहरे काफी उची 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 उच्छी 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 हो गई हैं और इसके असरात राच से कमाम साहिली पट्टी पे रोनुमा होने शुरू हो गए हैं काफी तेज हवाई पे चल लही हैं और यह सलसला मैट आफिस के मताबिक पूरा दिन जारी रहेगा कहीं कहीं हलकी हलकी बुन्दाबान्दी भी शुरू हो गई है आपके लाखों में क्या सुरत हाल उससे भी हमें आगा करें लहरे आप देख रहे हैं ताहद निगात उची उची लहरे उट रही हैं और यह दिवार से आके टक्रा रही हैं सी वी उपर यही हाल इस वक्त बदीन ठटा और दीगर शहरों का भी है केटी बंदर का इसके लावा भारती गुजरात में कल राच से बहुती खतर नाक तूफानी हवाएं हैं जिसकी वज़े से वहाँ यह देख रहे हैं आप लहर कितनी उची उची उट रही हैं तो यह सुरत रहाल इस वक्त यहां पर चल रही है और यह अखीनी तोर पे आवाम को चाहिए कि वो घरों में रहे हैं जैसे कि हमने शुरू में दिखाया है क पुलिस वाले भाई लोगों को मना कर रहे हैं लोगों लेकिन अपने बच्चों और फैमिली के साथ यहां पर इंजॉय करने आ रहे हैं उनके नजदी की एक इंजॉयमेंट है उदारा अपने अपने घरवालों की इफाज़त करें और घरों में रहें यही आपके लिए बे लिए उपर कुछ मनाजर दिखा रहे हैं कलॉक टावर के पास से यहां पर आप देखें एकादुका लोग खड़े वे हैं जबके सीबी सी के नमाइन देवी बार बार आके मना कर रहे हैं कि यहां मत आएं यहां नार खड़े हों लेकिन बस लोग सुनते ही नहीं यह यह लह कभी दाएं और कभी बाएं हो रहा है यह साइकलोन और वक्त के साथ साथ इसमें तबदीली आती जा रही है इसकी शिद्दत में भी इजाफा हो रहा है और यगीना हवाओं की रफ़तार में भी बहुत इजाफा हो जाएगा जो के तवक्त है कि 160 किलो मीटर तक जा सकती है और इसके लावा बारिश के बारे में जो प्रेडिक्शन है वो यह है कि 400 मिली मीटर तक बारिश मतवक्त है 400 मिली मीटर तक अगर इतनी बारिश हो गई चंद घंटों में कराची में तो आप सोच लें कराची का क्या हाल होगा यह देखें आप लह रहे हैं और यह कपल भी खड़ावाय यहां पर भाई अपनी अपनी घरवालों की वाज़त करें नेक्स वीडियो के इंतजार करें मुझे अजाज़त दें असलाम अलेकुम फी आमान इल्ला पाकिस्तान जिन्दाबाद